नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज एक Penny Stock के बारे में बात करूंगा आप सभी के साथ, जो कि काफी ज्यादा बेहतरीन Returns आपको पिछले कुछ दिनों में देता हुआ दिखा है। एंड इसी बीच कंपनी की तरफ से 18 अगस्त को यानी परसों के सेशन में बहुत बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, जो कि इसके फाइनेंशियल्स पे काफी इंपैक्ट करेगी। मैं वो खबर तो आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन इस स्टॉक में काफी बड़े डेवलपमेंट्स हो रहे हैं वो आप सभी के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे दूं, ये मेरी तरफ से आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये केवल एक न्यूज है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एंड इस स्टॉक में कुछ बड़े डेवलपमेंट्स हो रहे हैं वो आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आप इस स्टॉक में बाय या सेल करना चाहते हैं तो एक बार खुद भी चेक करें एंड अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर राय ले लें। आप सभी को पता है मैं Penny Stocks पे ज्यादा बात करता नहीं हूं, इसीलिए मैं ये डिस्क्लेमर भी आपको दे रहा हूं। दोस्तों इस स्टॉक के सबसे पहले मार्केट कैप बता दूं मैं 310 करोड़ का है, लेकिन इस स्टॉक के Returns मैं आपको बताऊंगा तो आपके कान खड़े हो जाएंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं इस स्टॉक में लगभग सर्किट लगता हुआ दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से, एंड बीच बीच में सर्किट खुलता भी है। स्टॉक का भाव आठ रुपए पांच पैसे पे फ्राइडे के सेशन में क्लोजिंग मिली है, लगभग साढ़े चार परसेंट बढ़कर बंद हुआ ये। पांच दिन के अगर इसके Returns देखोगे आप तो लगभग लगभग 24% के Return इस स्टॉक ने आपको बना के दिए। एक महीने का चार्ट खोलूं तो लगभग इस स्टॉक ने आपको 73% के Returns बना के दिए। 6 महीने में तो इस स्टॉक ने लगभग 382% के Returns दिए हैं। इनफैक्ट 6 महीने की बात करें तो ये लगभग मार्च से स्टॉक चलता हुआ दिखाए तो मार्च से ये ओवरऑल देखें तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यानी सेवंथ मंथ रनिंग है कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं। अगर ईयर टू डे देखूं तो भी ये मार्च से ही दिखाएगा, क्योंकि स्टॉक मार्च में ही कहीं ना कहीं आपके सामने ट्रेड होता हुआ दिखाए। तो लगभग लगभग पिछले 5 से 6 महीने में इस स्टॉक में आपका 4 गुना पैसा हो गया है। अगर इसका 52 वीक लो देखूं मैं तो वो आपको लगभग लगभग एक रुपये सड़सठ पैसे यानी वन रुपी सिक्सटी सेवन पैसे का दिखेगा। एंड अगर इसका 52 वीक हाई की बात करें तो एट रुपये सिक्स पैसे का है, जो कि फ्राइडे के सेशन में लगा है। तो ये बात हो गई इस स्टॉक के बारे में, इसके Returns के बारे में। अब मैं इस स्टॉक के खबर के बारे में बताता हूं जो कि बहुत बड़ी आई है, जो कि इसके फाइनेंशियल पे इंपैक्ट करेगी, जैसा कि मैंने आप सभी से ऑलरेडी कहा। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपके साथ ये शेयर करता हूं कि स्टॉक का नाम है इंटीग्रा एसेंशियल लिमिटेड एंड ये खबर आई है एनएसई एंड बीएसई की साइट पे, आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि है क्या। सब्जेक्ट मीडिया रिलीज यानी मीडिया ने कहीं ना कहीं ये खबर दी है कि खबर क्या है। Integra Essential Limited received a substantial order for premium dry fruits valued in exceed of rupees 110 million, यानी अगर आप इंडियन करेंसी में बात करें तो लगभग 11 करोड़ से भी ऊपर के इन्हें ऑर्डर्स मिले हैं।
एंड कंपनी का ऐसा मानना है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं स्क्रीन पे शो करता हूं, कंपनी का ऐसा मानना है कि ये क्वार्टर टू के जो इनके टारगेट थे उसके भी पार सेल्स होती हुई दिखी है। कंपनी किस फील्ड में कारोबार करती है वो मैं आप सभी को समझाने की कोशिश करता हूं। कंपनी का डाइवर्सिफाइड कारोबार है। ये कंपनी लगभग लगभग तीन चार सेगमेंट में काम करती है। फॉर एग्जांपल फूड में काम करती है जहां पे एग्रो प्रोडक्ट्स बनाती है, क्लोथिंग में टेक्सटाइल एंड गारमेंट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर में materials and services for construction, infra, infrastructure development, and कहीं ना कहीं ये एनर्जी में कामकाज भी करती है कंपनी, जहां पे material, products and services for renewable energy equipment and project, यानी इक्विपमेंट एंड प्रोजेक्ट के लिए कुछ चीजें चाहिए होती हैं उसका भी कारोबार करती है ये कंपनी लगभग लगभग। तो and many more products and services required to sustain the modern life, यानी कि हमारी जो जीवन में जो जरूरी चीजें हैं उनमें कारोबार करती है ये कंपनी। कंपनी के अगर मैं आपके साथ थोड़ी सी चीजें और शेयर करूं, अगर इसके फाइनेंशियल्स पे लेके जाऊं तो बहुत तेजी से कहीं ना कहीं आपको दिखेगी ग्रोथ, वो ग्रोथ भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा दोस्तों। सबसे पहले आप जरा इस स्टॉक के सेल्स पे नजर डालिए। मैं आपके साथ लास्ट जून के, जून में तो जीरो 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 है, तो दिसंबर 2021 की आपको सेल्स बताऊं तो लगभग 18 करोड़ की थी। मार्च में ये सेल्स बढ़कर 50 करोड़ की हो गई, यानी मोर देन ऑलमोस्ट 3 टाइम्स कह दीजिए, डबल तो छोड़ देते हैं, ऑलमोस्ट 3 टाइम्स। अगर इसकी जून क्वार्टर की सेल्स देखें तो 55 करोड़ की है। एंड सेकंड क्वार्टर के लिए इनका एक ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट के कारोबार से लगभग 11 करोड़ का ऑर्डर इन्हें ऑलरेडी मिल चुका है। बाकी के इनके जो कारोबार हैं उनसे मिलाया जाए तो मुझे लगता है ये सेल्स का आंकड़ा भी पार होता हुआ दिखेगा। प्रॉफिट की बात करें तो सितंबर में 0.10 यानी 0.10 करोड़ का प्रॉफिट था, दिसंबर में 0.53 करोड़ का प्रॉफिट, मार्च में 0.54 करोड़ का profit and June this quarter यानी क्वार्टर वन में 0.58 करोड़ का प्रॉफिट, यानी क्वार्टरली प्रॉफिट कंटिन्यू बढ़ रहा है, बट अब थोड़ी स्लो ग्रोथ दिख रही है। अब इस स्टॉक के बारे में नेगेटिव भी है कुछ चीजें, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा दोस्तों। नेगेटिव मुझे दिख रही है शेयर होल्डिंग पैटर्न, जहां पे प्रमोटर्स ने लगभग मार्च में 63% जो होल्ड करते थे वो अभी जून में केवल 21% पे आ गया। तो ये चीज मुझे थोड़ा सा कंफ्यूज कर रही है, अदरवाइज ये स्टॉक काफी बेहतरीन दिख रहा है कहीं ना कहीं चार्ट्स पे भी एंड खबरों पे भी। तो ये थी मेरी वीडियो इंटीग्रा एसेंशियल लिमिटेड के ऊपर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.